मेरे जिगर का फूल है और माल उत्रा ही भरूँगा जितना गौर्मेंट का रूल है। पुरी किस्मत उसी में आये रती ही कमें निकले। हिजर की रात है और आख में आसू भी नहीं। ऐसे मौसम में तो बरसात हुआ करे। शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। हिंतुस्तान ही नहीं हिंतुस्तान के भार तमाम वो मुल्क जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं। आपका दो शेले स्टोड़ा आ गया है। और आप मेरे साथ मिलके कहना चाहते हैं। तो कह दीजिए एक बार शेलो प्रेजेंट स्वा भाई। वाई। वाई यह जो ट्रक होते ना बड़े कमाल के होते हैं। लव् के पीछे निक कोता है जो उनकी पीछे लिखा होता है wenn duka amazedWhitillad मेरे आदे जा रहा था उसमें इतनी बढ़ीया बात लिखी थी कि ट्रक नहीं है मेरे जिगर का फूल है। ट्रक नहीं है, मेरे जिगर का फूल है, और माल उतना ही भरूँगा जितना गॉर्मेंट का रूल है, यहां तक को ठीज था, लेकिन ट्रक वालों को एक स्कूल बस ने पीछे छोड़ दिया, भाई मैं इतनी देर तक उस वाक्य को पढ़के खुश होता रहा, स्कूल बस जिसक इतना बढ़िया वाक्य लिखावा था, हौन बजाके मुझे बार बार मचेडो मैं बच्चों वाली हूँ, जिन्दगी में मज़ा तो बातचीत का ही है, बातचीत का मज़ा आना चाहिए, अब बातचीत का मज़ा किसी किसी के पास होता है, हाजर जवाबी जी से कहते हैं, तो एक लड़का चलते वे, इसमायल की तरह का कोई लड़का गिर गया बिचार आचाना गिर गया, तो वहाँ एक गधा ख़ड़ा था, घलत की से गधूं के पाउं में, भभी गधे तो उनके पाउं में गिर गया, अब जैसे गिरा तो ये स्वाती की तरह कोई खुबसूर जवाबी का है, ये मज़ा बातचीत का है, ये मज़ा गुफ्तगू के अंदाज का है, तो हमारे साथ वो सोधागर हैं जो आज गुफ्तगू करेंगे, इनके लिए कहते हैं, वाँ, भाई, वाँ, भाई, क्या बात है, तो ये तीन लोग जो हमारे साथ बैठे हैं, तीन अलग हमें बढ़ी खुशी है वा भी वा इस मुहीम को आगे बढ़ाने में लगा है कि जहां भी प्रतिभाएं होंगी हमने खोच के निकालेंगे दो ऐसी प्रतिभाएं इस मंच पे हैं जो पहली बार आज टेलिविजिन के परदे पे आएंगी और मैं दावा करता हूँ ये मेरा वादा नहीं है मैं दावा करता हूँ कि जब वो अपने कविता और शेर पढ़ाएंगे तो आप कहां थे ये हीरे अब तक छुपे हुए तो ये हीरे आज अपने अपने मुकाम से बाहर निकल आये हैं और आज अपनी चमक सारी दुनिया में बेखरेंगे सबसे पहले जो हैंडसम सा नौजवान बैठा है महरास्ट में वाशिम जिले के पास हिवरा रोहिला एक बहुत चोटा सा गाओ है वहां रहते हैं इसमाइल राज और इसमाइल राज जब अपने शेर सुनाएंगे बेसाखता आपके मूझ से वह पई वह निकलेगा हम सबस्क्राइब बैठिए बुलाएंगे बुलाएंगे इसमाइल इतनी जल्दी क्या है यह जल्दबाजि मुझे बड़ी अच्छी लगती है इस्माइल इतनी जल्दी में कि पढ़ लूँ बस, ये इनसान में पैशन होना चाहिए, आगे बढ़ने की ताकत होनी चाहिए, इतना आगे बढ़ए आदमी जैसे धमचक जी को लोग कहा करते हैं, तुम खूब आगे बढ़ो, खूब आगे बढ़ो, इतना आगे बढ़ो, ज जिसको खेते हैं पुराने चावल हैं, बड़े जबरदस्त कवी हैं और रतलाम मध्रदेश में रहते हैं, रतलाम जहां की सेव बड़ी प्रसिद है, रतलामी सेव हैं, बड़ी तीखी और बड़ी मज़धार होती हैं, और ये बड़ी मज़धार कविताय लेके आते हैं, नाम की कविताओं की आजमी को सपस्ट कर देना चाहिए जैसे आपने खाक में शुरू से धमा चोकड़ी करने वाला रहा स्वाती एकदम से घरा गई तुमारा नाम जो है गजिराज सिंग राठोर बड़ा लंबा है अच्छा और तुम दमा चोकड़ी करते हैं इसलिए तुमारा नाम धंचक और रतलाम के पास एक मुल्थान है मुल्थान मुहां से मैं पहले कभी समनू जाता था तो उन्होंने मुल्थानी कर दिया इस तरह ध स्वाती खुश्बू यू मुल्त है पटना किये इन दिनों नोएडा में रहती है तो दो प्रदेश का प्रतिंद्द्र तुकर रही है वो बिहार से भी और यूपी का भी दोनों ही प्रदेशों से हमारे बीच में आते हैं और हास की बड़ी शानदार कविताएं वो करती है वो होती है खुश्बू चाहिए वो नाम की खुश्बू हो चाहिए वो काम की खुश्बू हो चाहिए वो फूल की खुश्बू हो चाहिए वो असूल की खुश्बू हो चाहिए वो वहवार की खुश्बू हो चाहिए वो महबत या प्यार की खुश्बू हो चाहिए वो इ होता है तो वा भई वा होता है लेकिन प्यार अगर एक तर्फा हो तो क्या होता है मैं बताती हूं पात पात दिल के मुझे आज कहने तो दो एक तर्फा सही यू ही रहने तो दो ते नहीं सकते हो जो मुहाबबत मुझे कम से कम अपनी मम्मी के गहने तो दो यह सच्चे प्यार है, यह पड़ा प्रैक्टिकल प्यार है वाई, वाई, सही वाई, यह आज के जमाने की लड़की, ना कहने तो देतो भाई खुली आखे तो मेरे सामने संसार गायब था लड़की ही आज की नहीं है, लड़के भी आज के होते हैं, बताती हूँ कैसे खुली आखे तो मेरे सामने संसार गायब था जिसे मारा मेरा दिल बर वोही दिलडार गायब था महाबबत में लोटाने को में सब तैयार थी, जैसे गले उसने लगायब थो हमारा हार गायब था तो इसमें बुरा भी दहीमाना चाहिए है? बहे, नाही का खुद कह दिए है के महाबबत में सब ل puppet को तैयार थी तो हार चला गयए तो क्या पादता है? बिल्कुल और कहते भी है न, मौबबत में जीतता वही है जिसकी हार होती है क्या बात, वाव वाई वाई इश्क भी मेरा, खर्च भी मेरा, नाम भी खूब कमाया था खून से चिट्टी लिखी थी, मुरगे का खून बहाया था कार्ड चपा जब शादी का तो हम में इतनी दूरी थी अंदर उसका चपा नाम मेरा बाहर चप भाया था वाव वाव अच्छे, मलं निमंद्रन था बाहर कभी-कभी दुनिया बुझने के चकर में बुधी का दिमाग से ही साथ छोट जाता है अच्छा पालो जी में पढ़ाया गया बार बार किन्तु नियम को यहाँ पर प्यार लूट जाता है देश की जवानी आज इतनी दिवानी हुई सुन कर डॉक्तरों का भाग फूट जाता है जिस दिल में नहीं है हटी एक भी कहीं पे वही दिल कैसे बार बार टूट जाता है जिस दिल में एक भी हटी नहीं है बार बार कैसे टूट जाता है क्यामी का लोचा होता है यह यह बालो जी का लोचा हुआ है जी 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 जो बात तो हर बात में सूखी नमी निकली ये आखे जील थी पर बेरहम सरदी जमी निकली बड़ा ही चुम्ब की साथा हमारे इश्क का चुमबक बड़ा ही चुम्ब की साथा हमारे इश्क का चुमबक बुरी किसमत उसी में आयरन की ही कमी निकली जिस वक्त उसने हार लिया उसके पहले इन्होंने पर्स निकल लिया था ये बराबरी का प्रेम है लेकिन महबत की कई रूप होते हैं महबत का एक रूप ये है महबत का दूसरा रूप ये है जो अंजुम रहवर कहती है कि ये किसी दाम का नहीं होता ये किसी धामका नहीं होता और महबत में जब तलक नहीं तूटे दिल किसी कामका नहीं होता तो हमारे पास एक ऐसा शायर है जिसने कहा कि उसके ख्यालात उसके हालात से पड़े बहते हैं और मैं दावा करता हूँ कि उसके ख्यालाद सुनके आप कहेंगे भाई इसमाइल राज कहा थे तुम आज तो हमारे पास है इसमाइल तो इसमाइल हम चाहते है कि तुम पढ़ो और हर चेहरे पर देश में स्माइल हो इसमाइल राज तुम पढ़ो इसमाइल राज करेंगे तो हैरत ही करेंगे लोग महबत छोड़ देंगे या महबत ही करेंगे क्या पास जमाना इसलिए लहजा बदल रहा है दोस्त हमारा वक्त जरा पीछे चल रहा है दोस्त ना मिल सकी मेरे हिस्से की रोशनी भी मुझे मेरा चराक कहीं और जल रहा है दोस्त इसलिए बड़े मक्बूल शायर है उनका एक शेर है कि जहां रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा किसी चराक का अपना मका नहीं होता महर्बा हम पे हर एक रात हुआ करती थी आँख लगते ही मुलाकात हुआ करती थी हिजर की रात है हिजर जुदाई हिजर की रात है और आख में आसू भी नहीं ऐसे मौसम में तो बरसात हुआ करती थी आई हाई हाई वाँ समयल वाँ क्या बात है और शुदी आप कोई गम शनास भी नहीं है पड़ी है रात कोई गम शनास भी नहीं है शराब खाने में आधा गिलास भी नहीं है यहां तो लड़कियां अच्छा सा घर भी चाहती हैं हमारे पास तो अच्छा लिबास भी नहीं है वह वाँ, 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 बहुत बढ़ जा है एक मतल़ कुछ शेर यह भी सुने के अब इस भरम में हर एक रात काटनी है मुझे के आने वाली तेरे साथ काटनी है मुझे तुझे दिलाना है एहसास, अपने इस दुक्त तु कुछ तो बोल, तेरी बात काटनी है मुझे वाँ, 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 तु कुछ तो बोल, क्या बात है तो कुछ तो बोल तेरी बात काटनी है मुझे, जरासी देर को सकते में आ गए थे हम, के एक दूजे के रस्ते में आ गए थे हम, जो अपना हिस्सा भी औरों में बाट देता है, एक ऐसे शक्स के हिस्से में आ गए थे हम, अरे वाँ, क्या बात है, अरे वाँ, इस्माइल, वा आहा, बैवा, आहा, एक मतलग को शेरी भी सुने के, दर्द ऐसा नजर अंदाज नहीं कर सकते, दर्द ऐसा नजर अंदाज नहीं कर सकते, जबत ऐसा के हम आवाज नहीं कर सकते, बात तो तब थी कि तू छोड़ के जाता ही नहीं अब तेरे मिलने पे हम नाज नहीं कर सकते बात करता नहीं है कोई भी क्या अजियत है साफ गोई भी बात करता नहीं है कोई भी क्या अजियत है साफ गोई भी वो के खुश भी नहीं थी मेरे साथ और बिच्डी तो खूब रोई भी बात ऐसी भी भला आप में क्या रखी है बात ऐसी भी भला आप में क्या रखी है एक दिवाने ने जमी सर पे उठा रखी है इत्ते फाकन कहीं मिल जाए तो कहना उससे तेरे शायर ने बड़ी धूम मचा रखी है भाई वाई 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 क्या बात है इसमाइल भाई क्या बात है वाई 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 मैं जानता हूँ आप लोग प्रतीक्षा रत हैं भाई अब क्या होगा भाई वही होगा जो हमेशा होता है कुछ बातें ऐसी कुछ लवज ऐसे कुछ अंदाज ऐसा कुछ कवितां ऐसी जो आपकी घरों के आंगन में सारी उदासी को हर ले और वहाँ पर हसी धर दे तो हसी और मुस्कुराट के लिए हमारे पास हैं गजराद सिंग राठोर साब जिन्होंने कई बरसों पहले अपना नाम धम्चक मुल्तानी कर दिया रतलाम से हमारे बीचपे आते हैं तो आईए रतलाम जंक्शन से अपनी ट्रेन यहां पे लेके आईए सेले जी आजकल महेंगाई बहुत बढ़ गई क्या बात कर रहे है और जब महेंगाई बढ़ जाती है तो लोग किसके पास जाते जो नेता चुनाव जी जाता उससे निवेदन करते हैं अब वो महेंगाई कैसे कम करते हैं कि सहर के मद्य चोराहे पर सीडी के सहारे एक नेताजी आसमान पर चड़ रहे थे सीडी दर सीडी आगे बढ़ रहे थे मैंने कहा ओ देश के करणधार यह आप क्या कर रहे हो आपके लिए चुलू पानी कम था जो आसमान से कूद के मर रहे हो तो नेता ने उपर से आवाज लगाई सुनो धम्चक भाई सायत तुम्हें ग्यात नहीं आकास छोने में कोई खास बात नहीं मैंने जन्ता से वादा किया है तो हिम्मत नहीं हारूंगा वस्तुओं के भाव आसमान पर जाड़ चड़े हैं मैं उनको नीचे उतारूंगा कभी समय जाते हैं आप कई तरह के लोग मिल जाते हैं कई प्राक्ष्ण करते हैं कई कविताएं बन जाती है एक मीत्र बोले धम्चक जी विवा के समय आदमी ओरत की मांग में सिंदूर भरता है मैंने का भरता है वो बला बता ही एसा क्यों करता है हमारा एक मीत्र बोला ले दम्चक जी आदमी औरत की मांग में सिंदूर इसलिए भरता है ताकि लोगों को पता चल जाए कि स्प्लोट की रजिस्ट्री हो गई अज़क जिस लड़की की शादी हो रही होती है अकसर उसके आसपास तीन चार खुमारी लड़कियां गुमती है वो इसलिए गुमती है ताकि लोगों को पता चल जाए कि जिस प्लोट की रजिस्ट्री हो रही है उसके आसपास के प्लोट अभी खाली है हभाई अजय आदमी की मांग में सिंदूर निव भरा जाता यूंकि वो तो गोचर वुमी है और गोचर वुमी की रजिश्ट्री नी हो थी ए तो एक मित्र बोले धम्चक जी विवा के समय आदमी औरत की मांग में सिंदूर भरता है मैंने का भरता है वो बोला बताई ऐसा क्यों करता है मैंने का इसमें कोई क्या करे अरे सिंदूर नहीं तो क्या सीमेंट भरे सिंदूर का कलर हरा होता है सिंदूर का कलर लाल होता है जिसे बनने के बाद आदमी पेली बार हलाल होता है क्या बात है वह आपके सिंदूर की बात पर मुझे स्वर्गिय प्रदीप चौबे जी के एक बहुत बढ़िया बात आ गई जैसे आपने का नौर्मली लाल सिंदूर भरा जाता है तो प्रदीप जी कहते थे कि एक औरत है वो हरा सिंदूर लगाती थी तो किसी ने पूछा इंजन के ड्राइवर है इसके इससे पता चल जाता है कि लाइन क्लियर है प्रतिक्रिय व्यक्ति करने जम्या ने। एक महिला ने एक साथ छे बच्चे को जन्म दिया। अब आप तो हसेंगे, रोईगा तो वो जिसको छे हुए है, और आप छे बच्चे में हमारे परिवार नियोजन अधिकारी मित्र हैं, उनके साथ बच्चे, मैंने का परिवार नियोजन विभाग के अधिकारी होके आपके साथ बच्चे, वे बोले में परिवार नियोजन वि बड़ी गेहरी बात है, आप तो अनुभवी आदमियों समझेंगे, कि भारत में अधिकांश बच्चे परिवार नियोजन की वजए से पैदा नहीं होते, वो अकसर रूठने और मनाने की प्रक्रिया में पैदा होते। एक महिला ने एक साथ छे बच्चों को जन्म दिया, इस गटना की अलग-अलग हुई प्रतिक रिया, पन्यूस पती बोला, बगवन ये बहुत अच्छा हुआ, एक तो पांट डिलेवरी का खर्च बचाया, साथ में बार-बार के जन्जर से पीन छुडाया, इतने में परिवान योजन ने दिखारी गुर रहा है, कि इस नारी ने भारती विधान को तोड़ा है, एसी महिला परिवान योजन के लिए रोड़ा है, छे बच्चे वो भी एक साथ, बढ़ती आवादी पर कितना बड़ा अगात, एक अग्रधत आलोचक बोले, ये तो महिला की मजबूरी है, सरासर डाक्टर ओरनर्स की कमजोरी है, अरे प्रसाव पीड़ा के दोरान बच्चे हो रहे थे, तब ये लोग क्या भांग पी के सो रहे थे, पीन के बाद अपनी कला दिखाते, परिवान योजन के उपकरण काम में लाते, मैंने कहा क्यों नहाग परेशान होते हो, वियर दूसरों को दोस्त देते हो, ये सब इस्वर की कराम आते, इतने में मंत्री जी भवक कर बोले, इस्वर की क्या खा कराम आते, फे बच्चे उना महुनी बात है, फिर इस महिला की क्या हो का थे, इसमें जरूर विरोधियों का हाथ है, विरोध वाली जो प्रक्रिया है ना, ये कमाल की है, बात मैंने कई पढ़ी, लेकिन अब विशेयर जैसाब मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने तो पढ़ी थी तो मुझे कहना लाजबी हो कि जो होते थे गाओं में और सब घरगर में बन गए अब तो, तो एक जो व्यक्ति थे, बहुत बढ़िया बात का है, इससे अच्छा काम हो नहीं सकता कि घरगर में हो गए, फिर भी एक व्यक्ति हमेशा सुबई-सुबई खेत में ही गया, तो उससे किसी ने पूछा कि भी अब तो हो गया है, अब क्या चक्कर है, बोले मैं विपक्ष में हूँ, जो नहो जाए वो कम है, लेकिन अब जो होने जाना वोड़ा कमाल का है, कहानी थोड़ी इल्मी है, फिल्म का एक दरश्य आवाज नहीं, और ये क्या कहते हैं, हम सुनेगे कहानी थोड़ी इल्मी है, आशा पारिक जी है, और कत्रु साहब है, और फूल फैका गया है, और थोड़ी रूठना है, नाराजगी है, समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन आथ में फूल है, इस्माइल, ये लोट कर आए हुए आशिक लग रहे हैं, लोट कर आए हुए आशिक, बूठपूर्व आशिक है तो पुनहा है, आपको ऐसा लग रहे है, एक मतला एक शेर है मेरा, के तेरी गली को छोड़ के पागल नहीं गया, तेरी गली को छोड़के पागल नहीं गया रसी तो जल गई है मगर बल नहीं गया मजनू की तरहा छोड़ा नहीं मैंने शहर को यानी महिज्र काटने जंगल नहीं गया क्या बात है मतलब आप यह देखें कि स्माइल ने बहुत तमीज से बात कह दी यह देखें कि गया नहीं मैं यहीं हूँ यह तो तहजीब की बात थी बड़ा अंदास से कहा कि मैं हिज्र काटने जंगल नहीं गया लेकिन अर्थ यही था तू ध्यान रखियो इधर ही हूँ मैं तो गया नहीं हूँ मैं तू को ऐसा मत समझे ना कि मैं निकल लिया लेकिन यह होती है कविता की ताकत यह होती है शायरी की ताकत कि जो बात कही जाए वो तहजीब के साथ कही जाए तमीज के साथ कही जाए तब मुझे जाते आते एक शायर के दोशेर याद आते है कि दुनिया ये महबत को महबत नहीं देती इनाम बड़ी चीज है कीमत नहीं देती और ये मंच है तहजीब का कविताकार यही जिन्दा रहेगा और हम कहते रहेंगे वा भाई वाई